Hello everyone, मैं हूँ Educator Rahul Mishtar और आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि भारत देश में यानि कि हमारे देश में रेप का मुकदमा लिखाना जितना आसान है उतना ही कठिन इसमें जमानत पाना है जी हाँ रेप का मुकदमा लिखाना सबसे आसान है इस देश में कि आप किसी भी स्थिती में रेप का मुकदमा बहुत आसानी से लिखा सकती है और जमानत पाना इस मुकदमे में बेहद टफ हो जाता है सबसे कठिन है इस मुकदमे में जमानत पाना और जो नए कानून आ गए हैं उसके तहट तो अब जमानत मिलना लगबग लगबग असंभव सा हो गया है तो ऐसी कंडिशन में जब आपके उपर 376 यानि की रेप का मुकदमा अगर सेक्शन 69 BNS का मुकदमा नए प्रावधानों के तहट रेजिस्टर हो गया है या रेप का रेजिस्टर हो गया या शादी का जहांसा दे के बलातकार करने का मुकदमा रेजिस्टर हो गया तो ऐसी कंडिशन में आपको किन आधारों पर मानिने नियाले से जमानत मिल सकेगी क्या आधार होंगे जिसके बेसिस पर आपको जमानत मिलेगे डिटेइल में बात करेंगे लकम उस से पहले हर बार की तरह मेरे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए है या पहली बारा रहे है या भी तक आप लोगों ने ऊसे सब्सक्राइब नहीं कहиной तो प्लीज सब्सक्राइब करियेगा साथी साफी कंबल रिक्वेस्ट और है अगर आप मुझसे परसनली मिलना चाते हैं लखनो दिली अलाहबाद में तो अपनी अपॉइंटमेंट शेडियूल करा कर मिल सकते हैं नमबर डिस्क्रिप्टिन न मिल जाएगा ये नमबर महज मैं आपके सहीयोग के लिए देता हूँ लेकिन डारेक्ट कॉल न करें वाटसअप के तुरू जो भी कनवर्सेशन करनी है आप कर सकते हैं चलिए हम लग वीडियो स्टार्ट करते हैं मैंने जैसा कि कहा कि रेप का मुकदमा लिखाना बेहदासान है कभी कभी स्पॉंटेनियस बेसिस पर रेप का मुकदमा पुलिस रजिस्टर कर लेती है अब आसान है क्योंकि महिला संबंधी कानून है जेंडर नीट्रल कानून नहीं है केवल ये जो प्रोटेक्शन दे रखी गई है महिलाओं को दे रखी गई है पुरुषों को किसी प्रकार से कोई सुरक्षा नहीं दे रखी गई है कानूनों में बारतिये कानूनों में पुरुष को एकक्वल समझाएं नहीं जाता है उसको सबसे निम्नतम शेडी का समझा जाता है जी हाँ मैं अपने देश की बुराई नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर जो हमारे कानून कहते हैं मैं उसके हिसाब से बता रहो भी गॉर्मेंट ने नए कानून मनाए उन कानूनों में पुरुषों के लिए कुछ भी नहीं किया जो जमानत पाणने का सबसे बेटर आधार होगा डिले कि अगर किसी महिला ने बहुत देर से फायार कराई है लेट से कि उसके साथ कोई घटना करब दो महीने पहले कारित हुआ है या दो साल पहले कारित हुआ या दस साल पहले कारित हुआ है तो उस कंडिशन में आप जमानत पा सकते हैं डिले करी है F.I.R करने में धेरी करी गई है तो आपको जमानत कोर्ट से मिल सकती है कई-कई बार महिलाएं अपना इंसिडेंट पांच-पांच साल पुराना दिखाती है और पांच साल बाद आके F.I.R लिखाती हैं पिछले पांच साल पहले इन्होंने मेरे साथ सारे एक संबन्द मनाये थे जब मैं 16 साल की थी जी हां ग्रैविटी बढ़ाने के लिए ऑफिंस की ग्रैविटी बढ़ाने के लिए ताकि पॉक्सों में मुकदमा रजिस्टर हो जाए और आपकी जमानत होना संबह हो जाए और आप जेल चले जाए 16 साल के नीचे की लड़की पॉक्सों 6 लगेगा तो ऐसी कंडिशन में आपको जेल जाना एकदम सुनिश्चित हो जाएगा इसलिए दिखाया जाता है कि इनके द्वारा जब मैं 16 साल की थी तब से मेरा बलातकार किया जा रहा है तो डिले इने फाय आर को जस्टिफाई नहीं कर पाएंगी वहाँ पर वो कि इतने डिले से इनोंने फाय आर क्यों लिखाई वो कहेंगी कि हम बहुत जादा डरे थे सहमे थे उस समय हम भैबीत थे हमें समाच का बहुत डर था लेकिन आज पैसे आपने नहीं दिये चूकीन हुने आपके उपर फाय आर लिखा दी पैसे आपने नहीं दिये समाच का डर खतम हो गया है अब आप से गवाही के नाम पर 164 के नाम पर अलग अलग स्टेजस में पैसा वसूल आजाएगा लेकिन यहां पर हम लोग वो डिसकुसन करने नहीं बैठे हम डिसकुसन करने बैठे कि ब्रेप का मुकदमा रेजिस्टर हो गया तो एफायर के बाद आपको बेल कैसे मिलेगी और दूसरी चीज जहां पर लड़की ने कहा है कि उसके साथ तुरंत के बैसिस पर एफायर रग लिखाई है और उसने तुरंत कहा है कि उसके साथ किसी वेक्तिने बलातकार जैसी घटना कारिद करी है लेकिन स्वयम से उसने अपना medical test कराने से मना कर दिया उसने का कि हम अपना medical नहीं कराएंगे हम अपना जो डाक्टरी जांच नहीं कराएंगे गाउं की भासा में कहूं तो medical नहीं कराया तो असपष्ट कैसे होगा कि उसके साथ बलातकार actual में हुआ है या नहीं हुआ है कहीं वो habitual तो नहीं है क्योंकि medical में अगर वो लड़की कई लोगों के साथ sexual relationship establish करने में सफल रहती है बनाती है तो sexually active आ जाता है habitual लिख किया जाता है तो उस condition में भी जहां पर महिला ने medical कराने से मना कर दिया है आप जमानत पाने के अधिकारी है तो पहला ground क्या हो गया delay ने fire हो गई दूसरा ground ये हो गया कि जहां पर medical कराने से मना कर दिया है और तीसरी चीज क्या है कि अगर journal nature के allegation लगा रखे हुए कोई असपष्ट जिक्र नहीं किया है कि किसने उसके साथ बलातकार किया या किस वेक्ति ने उसको काटा पीटा पकड़ा मारा किसने कपड़े भाड़े असपष्ट नहीं जर्नल नेचर कई लोगों पर allegation लगा दिये तो उस condition में जहां allegation journal nature के हैं वहाँ पर भी आप जमानत पाने के अधिकारी हैं and title हैं आपको जमानत मिल जाएगी और तीसरी चीज़ क्या हो गई पहला मैंने बता दिया delay ने फाया दूसरा बता दिया मैंने कि आपका medical नहीं होना चाहिए absence of medical है तीसरा आपका हो गया allegation journal nature के हैं चौथा हो गया कि जहां पर specific date, time, place जहां पर जिस महिला के साथ घटना कारिद हुई है जिसके साथ बार बार बलातकार किया गया है किसी hotel में ले जाके किसी पार्क में ले जाके किसी जंगल पे ले जाके उसको असपष्ट तोर पर वो नहीं बताई है कि उसको इस जगहाँ पर इतने बजे इतने तारीक को इस अस्थान पर इस होटल में इस कमरे पर ले जाकर बलातकार किया गया, जिस महिला के साथ बार बार किसी अस्थान पर जाकर बलातकार किया गया है, बार बार उसके साथ किसी अस्थान पर किसी वेक्तिने सेक्शुल रिलेशन से बिल्ट अप करे किसी कमरे में ले जाके किसी किराय के कमरे में ले जाके किसी hotel में ले जाके उस अस्थान को बताने में सक्षम है तो आप समझ लीजिए कि जूटी F.I.R अश पर पे लिखा रही है यहां पर आप बेल के लिए इंटाइटल हो जाएंगे तो delay F.I.R हो गई absence of medical हो गया जर्नल नेचर के लिगेशन हो गये और no specific date time place देने में सक्षम है कोई स्थान नहीं बता पाई है तो इन अधारों पर जो 4-5 अधार हैं आपके इनके basis पर आप जबानत पा सकते हैं सबसे महत बुड़ा धार है कि अगर आप लोग मान लीजिए couples थे एक जगहां living relationship में रह रहे थे आप दुरों लोग living relationship में रहे कि आपस में संबन मना रहे थे सबकुछ सैमती से था लेकिन अचानक से आपके नोकरी लग गई तो महिला बदल गई उसने आपके ओपर allegation लगा दिया तो आप consent से भी अपने आपको बचा सकते हैं consent साबित करके बचा सकते हैं और अखला चीज जो है कि अगर आपके बीच में किसी प्रकार का रुपए का लेन देने पैसे का लेन देने कई बार ऐसा होता है कि लड़कियां पैसे मांगती हैं आप उनको पैसे दे देते हैं पैसे ले लेने के बाद वो पैसा जब वापस recover करना चाहते हैं तो आपके ओपर F.I.R. register हो जाती है 376 की जी हाँ इज़त नहीं है कुछ भी इज़त कमजोर चीज होती पैसा मजबूच चीज होती इसलिए वो आपके ओपर 376 जैसी संगीन धारा में मुकदमा रेजिस्टर करा देती ताकि आप पैसा अब नलो वो आप से अब 10 लाख रुपए और उसूले तो इन आधारों के बेसिस पर अगर ये सारी चीज़े आपके पास उपलब्ध हैं मौजूद हैं तो इन आधारों के बेसिस पर आप जवानत पा सकते हैं और अगली चीज एक चीज और जिस दिन का घटना कराम अगर किसी महिला ने कारित होना बताया गया है उस दिन आप उस लोकेशन में थे ही नहीं अपने ओफिस में थे दूसरे शहर में थे कहीं और पर काम कर रहे थे आपके पास उसकी ट्रांजेक्शन हिस्ट्री है आप किसी और लोकेशन में एटियम से पैसा निकाल रहे थे वहां का वीडियो है आप किसी जगह शॉपिंग कर रहे थे आपके पास रसीध है आप कहीं यात्रा कर रहे थे आपके पास ट्रैकिंग आईडी है या ट्रैवल टिकट है तो उस कंडीशन पर भी आप बेल पासकते है उमीद है या जानकारीब समझ आईए पसंद आईए अगर ऐशा कुछ है तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलना साथी साथ फेस्बुक, इंस्टाग्राइम, ट्विटर पर भी फॉलो कर लो या लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा आपको कोई दिक्कत हो तो बिल्कुल मुझे कॉन्टैक्टरों मैं हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा लेकिन बेडर लीगल एड्वाइस के लिए आप अपने वकील साफ सही बात करें यह मेरा पर्सनल ओपीनियन है यह तरीके हैं जो हम अपना सकते हैं मैं आपको बाद नहीं कर रहा हूँ यह आपकी मर्जी है यह थी आपकी इस थाट्टिकस इन यूर केस्सट और नोट थांक यू सो मुष जै हिंद जै भारत